तो गाइस इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे clean kit को कैसे use करना होता है कौन गोन सी आप लोगों को साफधानिया रखनी होती है और किन बातों का आप लोगों को ध्यान में रखना है ताकि आप लोगों की जो pregnancy है वो safely और 100% terminate हो जाए तो चलिए start करते हैं वीडियो को ब प्रेगनेंसी में यूज कर सकते हो और इसको यूज करने का जो तरीका है वो क्या रहता है लेकिन ये बात बताने से पहले मैं आपको इस किट के बारे में कुछ जानकारी देना चाहता हूँ क्योंकि लोगों को अक्सर इस जानकारी का पता नहीं होता और लोग इस किट को ब् जड़की है जो unmarried है और उसको pregnancy हो गई है या फिर महिला को कोई दिमागी बीमारी है या महिला के लिए जो pregnancy है वो जान लेवा है जान जाने का खत्रा रहता है या फिर बच्चे में किसी परकार का birth defect हो या बच्चे की दिल की धड़कन ना आई हो या फिर महिला का miscarriage हो गया जब तक बच्चे की दिल की धड़कन नहीं आती है तब तक आप किसी भी डॉक्टर के पास जाके prescribe method से इस kit को use कर सकते हो ये आप लोगों का कानूनी हक होता है फिर जब डॉक्टर आप लोगों को इस kit को prescribe कर देंगे तो ये kit आप लोग किसी भी medical store से जाके purchase कर सकते हो आग अब जो pregnancy के दिन है वो आप लोगों को कैसे count करने है? Pregnancy के दिन count करने के लिए आप लोगोंने जिस दिन relation बनाया है वहां से आप लोगों को count नहीं करनी है pregnancy के दिन हमेशा जिस दिन female को last बार period start हुए थे वहां से count करने होती है जिसे हम लोग LMP date बोलती है ठीक है अब कुछ cases में लोगों को जो pregnancy है वो उन्चास दिनों के बाद पता लगती है तो ऐसी condition में आप लोग इस kit को 63 दिनों के अंदर अंदर safely use कर सकती हो डोक्टर के supervision में मतलब की डोक्टर के देखरेक में बट अगर आप लोग इस kit को 63 दिनों से ज़्यादा की pregnancy में use करोगे तो ये kit अपना काम नहीं करेगी kit देने पर या तो pregnancy के कुछ products निकल जाएंगे कुछ uterus में रह जाएंगे या फिर महिला को जादा तेज ब्लीडिंग होगी जिससे महिला का blood pressure low हो सकता है और जो महिला है वो शोक में जा सकती है आगे हम लोग discuss करती है कि इस kit को आप लोग कैसे use करोगे और देखिए guys ये जो तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ये पूरी तरह से use किया हुआ है यहाँ पर patient की आप ultrasound देख सकते हो ये पहली ultrasound है kit लेने से पहले की और ये बाद की ultrasound report है जिसमें pregnancy बिल्कुल भी show नहीं हो रही है normal scan आया हुआ है इस method को बताने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बाते भी बताना चाहता हूँ जो कि आप लोगों को हमेशा ध्यान में रखनी है जब आप लोग इस kit को use करोगे तो देखिए इस kit को use करने से पहले आप लोगों को ये sure करना है कि जो महिला के अंदर hemoglobin level है जो female इस kit को ले रही है उनके अंदर खून की कमी नहीं होनी चाहिए जो hemoglobin level है वो कम से कम 11 ग्राम होना चाहिए नमबर टू अगर कोई female खून पतला करने वाली गोली ले रही है जैसे कि इकोस्परीन या एस्परीन तो वो साथ दिन पहले बंद करनी होती है फिर वो इस kit को ले सकती है नमबर तीन इस kit को लेने से पहले आप लोगों को एक ultrasound करवाना जरूरी होता है क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि eptopic pregnancy होने में जो urine pregnancy test card है उसमें आप लोगों को एक dark line दिखाई देती है और एक खलकी line दिखाई देती है और eptopic pregnancy तो already महिला के लिए जानलेवा condition होती है जिसमें हम लोगों को immediately operation कराना पड़ता है चीक है अब अगर eptopic pregnancy का case होता है और अगर कोई महिला इस kit को खा लेती है तो उनको तेज दर्द शुरू होता है और जो bleeding है या तो वो properly start नहीं होती है या फिर महिला को बहुती light bleeding start होती है जो की eptopic pregnancy के cases में होता है आगे हम लोग discuss करते हैं कि इस kit को आप लोगों को कैसे use करना होता है देखे इस kit में 5 गोलियां होती है जो पहली बड़ी गोली है वो mefepristone की होती है 200 mg की और जो pending 4 गोलियां आप लोग देख रहे हो ये mesoprostol की होती है परते गोली 200 mg की होती है अब जो पहली बड़ी गोली है अगर कोई महिला इस गोली को खाती है तो उससे उनकी शरीर में ये गोली जाके pregnancy के लिए जो जरूरी हार्मोन है उसको रोग देती है उसके level को ये fall करा देती है जिससे क्या होता है जो बच्चेदानी का मूँ है वो खुलना स्टार्ट हो जाता है जिसको खुलने में लगबग लगबग 36-48 गंटों का समय लग जाता है फिर जो बच्ची हुई चार गोलियां है mesoprostol की जब female इस गोली को खाती है तो उससे उनके uterus में contraction सकुडन पैदा होती है अब देखिए होता यह है कि जब बच्चा uterus में जाता है बच्चेदानी में जाता है तो वो बच्चेदानी की वॉल के साथ चिपक जाता है इंप्लांट हो जाता है राइट जब महिला इन चार गोलियों को खाती है तो uterus में contraction सकुडन पैदा होती है जिससे जो इडिंग के साथ शरीर से बाहर निकल जाती है तो आगे हम लोग डिसकस करती है कि यह जो किट है आप लोगों को कैसे यूज करनी है इस पॉइंट के बाद मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि आप लोगों को पता कैसे चलेगा कि यह जो किट आप लोगों ने यूज की है यह अपना काम कर भी रही है कि नहीं कर रही है तो देखिए इस किट की जो पहली गोली है जो मीफे प्रिस्टोन की है वो आप लोगों को दिन के समय लेनी है तो मान लीजे कि किसी महिला ने ये गोली आज से स्टार्ट करनी है तो ने क्या करना है सुबा आठ बजे हलका करना है नाश्ता करना है नाश्ते में वो कुछ भी हलका फुलका खा सकते हैं जैसे कि ब्रेट बिस्कुट डबल रोटी कुछ भी और उसके दो घंटे के बाद सुबा दस बजे पहली बड़ी गोली जो मीफे प्रिस्टोन की है वो उनको पानी के साथ लेनी है जैसे हम लोग स सुबा दस बजे परसो को यह जो आप लोग अपनी स्क्रीन पे दो मेजो प्रोस्टोन की गोलियां देख रहे हो यह उन्हें गालों के बीच रखनी है जिसे बकल कैविटी बोलती जो गम्स और चीक्स के बीच की कैविटी है बकल कैविटी वहां पर रख सकते हैं एक गोली एक गोल इस सैड़ या फिर दो गोलियाँ एक साथ जीप के नीचे रख सकती है ठीके अब कुछ लोग बो लेंगे की सर यह गोलिया कैसे रखेंगे क्योंकि गोलियाँ तो टेस्ट में बिलकुल कडवी होगी तो ऐसा än बिलकुल नहीं है टेस्ट में ये जो गोलियां है ये टेस्ट लेस होती है इनका कोई टेस्ट नहीं होता है लेकिन जैसे जैसे ये गोलियां घुलेंगी वैसे वैसे आप लोगों को चौक जैसी फिलिंग आ सकती है ये गोलियां घुलने में 30 मिनट का टाइम लेती हैं और जो थूक होगा जो सलाइवा होगा उसको आपको फैकना नहीं है वो आपको निगलना है ठीक है कुछ लोग यहाँ पर ये गलती करती है कि इस गोली को वो लोग पानी के साथ लेती हैं अगर आप लोग इस गोली को पानी के साथ लोगे तो ये जो गोलियां अपना पूरा असर नहीं दिखाती हैं कुछ लोग इस गोली को 48 गंटे से पहले लेती हैं तो अगर आप लोग 48 घंटे से पहले मिजो प्रोस्टो लोगे तो बच्चेदानी का मुझ खुला नहीं होगा जिससे ब्लीडिंग तो स्टार्ट हो जाएगी या फिर कुछ केसीज में तो ब्लीडिंग भी स्टार्ट नहीं होती है और अगर कुछ केसीज में जो गंटे के गैप के बाद आप लोगों को फिर से एक बज़े दुबारा से सेम तरीके से दो गोलियां जीब के नीचे या फिर गालों के बीच में रखनी है कुछ डोक्टर आप लोगों को एक साथ चार गोलियां मीजो प्रोस्टोल की वजाइना में रखने की एडवाइज यह तरीका भी काम करता है लेकिन इससे रिस्क भी रहता है रिस्क यह रहता है कि कभी-कभी महिला से जो गोलियां हैं वो एकस्पैल आउट हो जाती है मतलब बाहर निकल जाती है अब जब गोलियां बाहर निकल जाएंगी तो गोलियां काम नहीं करेंगी जिससे आप लोग से चा होता है वोमिट होने के चांसी जिस रहते हैं उल्टी आने का खत्रा रहता है अगर उल्टी आ जाएगी तो आप लोगों को दूबारा से यह जो गोलियां है रिपीट करनी पड़ती है ठीक है तो यह कुछ बाती है जो आप लोगों को धियान में रखनी है आगे हम करोगे कि जो प्रोसेस चल रहा है वो नोर्मल है या एमनोर्मल है तो देखिए जब आप लोग पहली बड़ी गोली लोगे मिफे प्रिस्टोन की तो इस गोली को लेने से ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं होती है बहुत बार पेशेंट बोलते हैं कि सर ब्लीडिंग नहीं होती है तो देखिए पहली बड़ी गोली से पीरियर्ट या ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं होती है हला कि कुछ केसी में महिला को खून के धब्बे दिख सकते हैं लाइट ब्लीडिंग स्पोर्टिंग या फिर हैवी ब्लीडिंग हो सकती है अगर ब्लीडिंग स्टार् रखना है, इसके इलावा देखा गया है कि महिलाओं को चक्कर आते हैं, कमजोरी फ्यलोती है, नोजिया वोमिटिंग होता है जो कि पहली गोली के असर के कारण है जो कि यह दर शाता है कि जो पहली गोली है यह अपना काम कर रही है इसके बाद जब आप लोग मीजो प्रोसोल की गोलियां लोगे जो दस बजे में आपको बताई है इस गोली को लेने के बाद पेट में ते परेशानिया है यह 24-72 गंटे में अपने आप खतम हो जाती हैं अब बात आती है कि मीजोप्रोस्टो लेने के बाद जो ब्लेडिंग है वो कितने टाइम में स्टार्ट होती है तो जब आप लोग मीजो प्रोस्टो लोगे 10 बजे तो जो bleeding है वो 30 मिनट से 4 घंटे के बीच में start हो जाती है ज्यादतर cases में लेकिन कुछ cases में इसको start होने में 24 घंटे का time भी लग जाता है फिर बात आती है कि जो bleeding है ये कितने दिनों तक होती है तो ये जो bleeding है ये maximum 7 से 12 दिन तक होती है मतलब 7 से 12 दिन में ये जो bleeding है एक बार तो पूरी heavy होगी फिर दीरे दीरे कम होते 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 ये बिलकुल stop हो जाती है फिर बात आती है कि आप लोग कैसे करोगे कि ये जो bleeding है ये normal है या फिर abnormal है तो देखिए शुरुवाती जो 24 घंटे होते हैं उसमें heavy flow रहता है period से भी तेज flow रहेगा उसमें आप लोगों को बड़े-बड़े clothes pass out हो सकते हैं खून के ठके निकल सकते हैं जिसका size निम्बू जितना भी हो सकता है पहले 24 घंटे में आप लोगों को सफेद कलर का mass type का tissue भी देखने को मिल सकता है जिसे हम लोग gestational sack बोलते हैं अब कुछ लोगों को ये नहीं पता लगता है कि heavy flow या heavy जो bleeding है वो आप लोग कैसे consider करोगे तो देखिए अगर किसी महिला को 2 घंटे में 2 पैट से ज़्यादा यूज़ करने पड़ रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि जो महिला है उनको heavy bleeding हो रही है तो ये जो heavy flow है ये 24 घंटे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अगर है तो आप लोगों को डोक्टर से immediately consult करना है आगे हम लोग discuss करते हैं कि आप लोग कैसे confirm करोगे कि आप लोगों की जो pregnancy है वो clear हुई है कि नहीं हुई है लेकिन ये बात बताने से पहले आप लोगों को पूरे process में कुछ जरूरी बाते भी धियान में रखनी है नमबर वन जब mesoprostol की गोलियां खाते हैं तो उसे पेट में तेज दर्द होता है और फिर bleeding स्टार्ट होते ही है और जो bleeding है वो इतनी तेज होती है कि लोग अकसर घबरा जाते हैं तो पहली बात तो आप लोगों को घबराना नहीं है mesoprostol लेने के बाद जो तेज bleeding है वो 24 घंटे तक हो सकती है नमबर टू जो mesoprostol की गोलियां है जब bleeding स्टार्ट होती है तो उससे पहले तेज दर्द होता है और ऐसे में जो लोग हैं वो antispasmodric drug खा लेते हैं मतलब कि पेट में दर्द वाली गोलियां खा लेती हैं जैसे कि meftal spas या anafoton tablets ये गोलियां आप लोगों को नहीं खानी हैं इन गोलियों खाने से mesoprostol का असर कम हो जाता है जिससे आप लोगों को incomplete abortion हो सकता है अब गोली कौन सी खानी है वो हम लोग आगे discuss करेंगे नमबर तीन किसी भी गोली को लेने से अगर bleeding स्टार्ट हो जाती है तो आप लोगों को पूरी complete kit खानी compulsory है ऐसा नहीं है कि पहली गोली खाई bleeding स्टार्ट होई तो आप लोग चार गोलियां ना खाओ complete kit खाना वरना आप लोगों का incomplete abortion हो सकता है अगला ये है कि अगर किसी महिला को 24 घंटे से जादा का time लग जाता है और पेट में तेज दर्द बना हुआ है और वो जो दर्द है वो दर्द वाली गोलियां खाने के बाद भी out of control है तो आप लोगों को immediately doctor से consult करना है फिर अगर किसी महिला को बुखार 101 degree Fahrenheit से जादा है तो आप लोगों को doctor से consult करना है क्योंकि कुछ cases में infection होने की कारण बुखार आता है फिर अगर वजाईना के रास्ते से कुछ मवार टाइप का निकल रहा है पस टाइप का निकल रहा है तो आप लोगों को doctor से मिलना है क्योंकि ये infection को indicate करता है आगे हम लोग discuss करते हैं कि आप लोग कैसे करोगे कि आप लोगों की जो pregnancy है वो clear हुई है कि नहीं हुई है तो confirmation के लिए हम लोग 14 दिन पर ultrasound करवाते हैं मान लीजे कि किसी भी महिला ने एक तारीक को किट ली है तो हम लोग 14 तारीक को एक pelvic ultrasound करवाते हैं आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है कि 14 दिन से पहले अगर आप लोग ultrasound कराते हो तो uterus में blood clothes आपको दिख सकते हैं अब जो लोग ultrasound नहीं करवा सकते हैं वो 21 दिन के बाद urine pregnancy test कर सकते हैं अब ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप लोग 21 दिन से पहले urine pregnancy test करोगे तो आपको pregnancy test card में एक light line दिख सकती है जिससे आप लोगों को घबराना नहीं है 21 दिन के बाद अगर आप लोग दुबार से pregnancy test करोगे और अगर आप लोगों की pregnancy clear होगी तो आप लोगों को यह line disappear हो जाएगी और जो test है वो completely negative आ जाएगा आगे हम लोग इस kit के regarding frequent ask question के बारह में discuss करें तो पहला जो question है वो यह है कि हम लोग इस kit को maximum कितनी बार use कर सकते हैं तो देखिए इस kit को आप लोग 2 साल में एक बार use कर सकते हो अगर पहले use करोगे तो इस kit के failure rate increase हो जाएगे जिससे आप लोगों को incomplete abortion हो सकता है नमबर 2 क्या breastfeeding mother इस kit को use कर सकते हैं तो बेशक कर सकते हैं लेकिन गोलियां खाने के 24 घंटे तक आप लोगों को breastfeed नहीं कराना है और जब आप लोगों को breastfeed कराओगे तो जो first milk होगा उसको आप लोगों को discard करना है मतलब कि निकाल के fact देना है फिर आप बच्चे को feed करा सक नमबर 3 क्या इस kit को लेने से future में pregnancy conceive करने में problem आती है तो ऐसा बिलकुल नहीं है इस kit को use करने से future में pregnancy conceive करने में कोई problem नहीं आती है लेकिन ये भी सच है कि अगर आप लोग गलत तरीके से गलत route से गलत timing से इस kit को बिना doctor की advice से बारी बारी यूज करोगे तो उससे आपकी ut stress की lining खराब हो सकती है और philippine tube के block होने का risk रहता है जिससे आप लोगों को pregnancy conceive करने में परेशानी आ सकती है आगे हम लोग discuss करते हैं कि इस kit को लेने के बाद आप लोग कौन सी दर्द वाली गोलिया खा सकते हो तो देखिए मैंने आपको previously बताया है कि दर्द के लिए आप ल करती है जो की यूजली ऐसे cases में हम लोग advise करते हैं लेने के लिए हम लोग discuss करें इस kit के regarding मेरी opinion की तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि आप लोग इस kit की बजाए कोई अच्छी branded kit का use करें जैसे की unwanted kit, Mephygest kit, Khushy empty kit या Contra pill ये kit काफी अच्छा result देती है तो आशा कर के जुगत जैसे हो क्या एलुगत कर रिए leaders की जुगत